हो गया। हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Ankit चैनल पर। तो क्या हाल है सभी के, एक बार जुड़ेंगे और क्लास आज हम लोग करने वाले हैं pipe और टंकी का सेकंड पार्ट, ठीक है। तो इसमें मैंने कल आपको बताया था बहुत अच्छे अच्छे सवाल मैं लेकर आऊंगा आप लोगों के लिए, तो तैयार हो जाइए। जिन लोगों ने कल की क्लास pipe और टंकी की नहीं देखी है बच्चे वो देख लेना, क्योंकि क्लास सारी जितनी भी चल रही है सिस्टमेटिक तरीके से चला चली हुई है। और अगर आप प्रॉपर नोट्स बना रहे हैं, प्रॉपर रिवाइज कर रहे हैं सवालों को, तो मैथ्स क्या है, मैथ्स मांगता है रिवीजन। आप चीज़ों को जितनी बार रिवाइज करोगे ना, मैथ्स उतना आपका स्ट्रांग होता चला जाएगा। आपने एक बार मैथ्स पढ़ा क्लास के साथ ही और वो फिर ऐसा का ऐसा ही छोड़ दिया, तो ये आप मानो कि आपने उस क्लास में जितना भी टाइम दिया ना वो सारा का सारा वेस्ट है, जब तक कि आप उस क्लास को दोबारा रिवाइज ना करो। तो ये चीज़ आप समझ लो, केवल क्लास लेना ही मैथ पढ़ना नहीं है, उसको अपने आप और अच्छे से रिवाइज करना, चीज़ों को बुक से उठाकर प्रैक्टिस करना, ये मैथ्स होता है, ठीक है। तो एक बुक रखिए अपने पास, कोई भी स्टैंडर्ड बुक रखिए, वहाँ से प्रैक्टिस कीजिए और क्लासेस देखिए बाकी, ठीक है। तो pipe और टंकी की आज दूसरी क्लास आपकी होने वाली है और आज फाइनल क्लास है। पाइप एंड टंकी बहुत छोटा सा टॉपिक है, इसीलिए मैंने इसमें दो क्लास कराई है। कल सैटरडे है और कल आपकी स्पेशल क्लास होगी जिसमें हम पूरे वीक का पढ़ेंगे, पूरे वीक का यानी कि मंडे से लेकर जो फ्राइडे तक हमने पढ़ाई, तो टाइम एंड वर्क, समय कार्य पढ़ा और एक पाइप टंकी, दो चैप्टर्स पढ़े हैं, तो इनका रिवीजन हम सैटरडे में करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करें pipe और टंकी। आज की जो क्लास होगी ना उससे बताऊंगा, पहले ये कल का होमवर्क कर लो जो मैंने कल बता दिया था होमवर्क आपको। इसे कराने के बाद जो आज की क्लास होगी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस आज मैं आपको कराऊंगा जो अक्सर स्टूडेंट को परेशान करते हैं, लेकिन आज के बाद वो कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आपके लिए कंफ्यूजिंग नहीं रहेंगे। तो बताएंगे जल्दी से सवाल का क्या आंसर आया था भाई। एक पाइप बत्तीस मिनट में एक टैंक भर सकता है, रिसाव के कारण अड़तालीस मिनट में भर पाता है, तो रिसाव के कारण भरा हुआ टैंक खाली करने में कितना समय लगेगा? अब यहां पर वो आपसे कहना चाहता है कोई भरने वाला पाइप है वो टैंक को बत्तीस मिनट में भर सकता है, तो भाई ये भरने वाला पाइप है ये बत्तीस मिनट में भर सकता है, अलग बात बोली। दूसरी बात उसने कहा कि रिसाव के कारण टैंक जो है वो अड़तालीस मिनट में भर पाता है, मींस के भरने वाला पाइप भी चल रहा है और एक रिसाव भी हो गया, दोनों पाइप अगर हमारे पैरेलल चले, समांतर चले, तो हमें अड़तालीस मिनट लगते हैं पाइप को भरने में। यानी कि ये भरने वाला पाइप तो चले ही चले, एक खाली करने वाला नेगेटिव यानी कि माइनस बी का पाइप भी चल जाए तो अड़तालीस घंटे में टंकी भर जाएगी। इनका एलसीएम बताएगा कोई मुझे? बत्तीस और अड़तालीस का एलसीएम कोई बताएगा? छियानवे होता है, छियानवे इसका एलसीएम होता है, तो बत्तीस और अड़तालीस का एलसीएम छियानवे, अड़तालीस दूनी छियानवे और बत्तीस तीन छियानवे। ये इनकी क्षमता आ गई, ये इनकी एफिशिएंसी आ गई। अब मुझे ना उसने कहा रिसाव के कारण कितना समय लगेगा उस टैंक को खाली होने में, तो आप मुझे बताओ ए की क्षमता कितनी है भाई? ए की क्षमता है तीन, और A minus B, A minus B की जो क्षमता है बच्चे वो है दो। ए माइनस बी की क्षमता है दो। मैं आपसे कहता हूं बी की क्षमता कितनी है? आप कहेंगे सर ए की क्षमता तीन है, उसमें से मुझे एक घटाना पड़ेगा तभी तो दो आएगा। मतलब के जो रिसाव है उसकी एफिशिएंसी, उसकी क्षमता कितनी है, एक मिनट का काम कितना है, एक यूनिट। तो आप मुझे बताइए छियानवे, छियानवे यूनिट को खाली करने में ये रिसाव कितना समय लेगा? बटे एक कर देंगे तो छियानवे मिनट ही लेगा। कितना लेगा? छियानवे मिनट ही लेगा। बात क्लियर है। अब छियानवे मिनट को घंटे में बदल लो भाई, साठ मिनट अलग कर दो और छत्तीस मिनट अलग कर दो। आप कहेंगे सर एक घंटा छत्तीस मिनट, कितना? एक घंटा छत्तीस मिनट। सर बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर। तो ये था। अब चलिए आज के कुछ सवालों पर चलते हैं, बारी बारी वाले सवालों पर, जो हमारे बारी बारी वाले सवाल होते हैं, ठीक है, अल्टरनेट वाले सवाल होते हैं कि अल्टरनेट डेज पर, अल्टरनेट घंटों पर, अल्टरनेट मिनट पर काम किया एक दूसरे ने। तो इसमें भी दो तरीके के सवाल बनते हैं। जब दोनों के दोनों पाइप भरने वाले हों उसे तो आराम से कर लेंगे, एक पाइप भरने वाला एक खाली करने वाला, वहां पर जाकर हम फंसेंगे, वहां पर जाकर हम फंसते हैं। पहले ये सवाल करो, बड़ा प्यारा सा सवाल है, पढ़ेंगे एक बार। उसने कहा पाइप ए और बी किसी खाली टैंक को दस और सोलह घंटे में भर सकते हैं। पहले पाइप ए से शुरुआत करके बारी बारी एक घंटे के लिए खोले जाते हैं, तो खाली टैंक कितने घंटे में भर जाएगा? देखो ये सवाल है ना, ये टाइम एंड वर्क में हमने पढ़ा था, बारी बारी वाले सवाल पढ़े थे लास्ट क्लास में। ये वही है सवाल, जब दोनों पाइप भरने वाले हो, दोनों पाइप जब भरने वाले हो ना, पाइप ए और पाइप बी किसी खाली टैंक को दस और सोलह घंटे में भर सकते हैं। जब तक दोनों पाइप या तीनों पाइप या जितने भी पाइप जुड़े हों, जब तक सारे के सारे भरने वाले पाइप होना, तो सवाल हमारा टाइम एंड वर्क, समय और कार्य का ही सवाल है। कैसे करेंगे देखते हैं। उसने कहा पाइप ए और बी खाली टैंक को भरने में कितना कितना समय लेते हैं। भाई पाइप ए लेता है दस घंटे और पाइप बी लेता है सोलह घंटे। जल्दी से बच्चे मुझे एलसीएम बता दो, सोलह और दस का एलसीएम कितना है, जल्दी कोई बताएगा मुझे। सोलह और दस का एलसीएम कितना है? तो आप कहेंगे सर सोलह और दस का एलसीएम होता है सर अस्सी, सोलह पंजे अस्सी और दस आठ अस्सी, ये आठ और पांच इनकी क्षमता आ गई। यहां तक तो सबको काम करना है। इसके बाद सवाल को पढ़ते हैं। उसने कहा पहले पाइप ए से शुरू करके, बच्चे इस तरह के सवालों में मैंने आपको समय कार्य में भी बोला था कि इस तरह के सवालों में जब वो बारी बारी से काम करे ना, तो इस तरह के सवालों में एक बात को नोट कर लिया करो कि काम की शुरुआत किसने की है। काम की शुरुआत की है ए ने, ए से शुरू करके, यानी कि पहले घंटे ए ने काम किया होगा, उसके अगले घंटे बी ने काम किया होगा, फिर उसके अगले घंटे ए ने काम किया होगा। ऐसे एक साइकिल चली होगी। आप कह सकते हो सर पहले ए आया होगा एक घंटे के लिए, फिर बी आया होगा एक घंटे के लिए, सर फिर ए आया होगा, फिर बी आया होगा, यानी कि साइकिल रिपीट हुई दो घंटे में, A B A B A B A B, ऐसे ऐसे साइकिल चलती है। तो मैं आपसे कहता हूं एक घंटा पहले ए चला है भाई, पहले ए चला है एक घंटे के लिए और उसने कितना यूनिट भर दिया, आठ यूनिट। फिर बी चला है कितने घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, और उसने कितना यूनिट भर दिया, पांच। फिर ए आएगा, मतलब कि साइकिल कितने घंटे की बनी, साइकिल बनी दो घंटे की और यूनिट भरा गया तेरह। यूनिट कितना भरा गया, थर्टीन। अब मैंने आपको बताया और मैं बता भी रहा हूं कि इस तेरह को गुणा करके तेरह का पहाड़ा पढ़ो, तेरह का पहाड़ा, तेरह का टेबल पढ़ो और तेरह को गुणा करते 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 अस्सी के पास ले जाओ। बच्चों या तो वो एग्जैक्ट अस्सी होना चाहिए या अस्सी से कम होना चाहिए, अस्सी से ज्यादा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारा टैंक ही अस्सी लीटर का है, काम ही हमें अस्सी यूनिट कराना है। तो या तो एग्जैक्ट अस्सी पे जाए तेरह का पहाड़ा या अस्सी से कम रह जाए, बस इतना करना है। तो तेरह का पहाड़ा पढ़ेंगे, आप कहेंगे सर तेरह की अगर मैं छह बार करूं गुणा तो तेरह छह अठहत्तर होता है। कितना? तेरह गुणा छह, तो छह की इधर भी करेंगे तो आप कहेंगे सर बारह घंटे में ये अठहत्तर यूनिट भर जाएगा, बारह घंटे में ये अठहत्तर यूनिट भर जाएगा, अठहत्तर यूनिट काम हो जाएगा। मुझे अभी कराना है दो यूनिट काम। कितना कराना है? दो यूनिट काम। बच्चे इस दो यूनिट काम को करने कौन आएगा? जिसने काम की शुरुआत की है, जिसने कार्य की शुरुआत की है ना, वो बचे हुए काम को करने आएगा। अठहत्तर यूनिट तक तो साइकिल चली है, छह साइकिल हुई है, अठहत्तर यूनिट काम हो गया, लेकिन फिर दो हिस्सा काम बचा, उसे करने वो आएगा जिसने काम की शुरुआत की थी। तो ये काम की शुरुआत की है ए ने, तो भाई दो यूनिट कराना है। मुझे पता है कि जो ए भाई साहब है ना, वो आठ यूनिट काम एक घंटे में करता है, तो भाई एक यूनिट काम कितने में? एक बटे आठ घंटे में। तो दो यूनिट काम कितने में? दो बटे आठ घंटे में, या फिर आप कहोगे सर एक बटे चार घंटे में। तो एक बटे चार घंटे इधर जोड़ेंगे, दो यूनिट काम इधर, तो अस्सी यूनिट काम हो गया कितने घंटे में? बारह सही एक बटे चार घंटे में। क्या आएगा ऑप्शन? बिल्कुल सही जवाब। इसका थोड़ा सा शॉर्ट मैं आपको बता देता हूं, थोड़ा सा, आपको इतना सब कुछ सोचने की उसमें जरूरत नहीं है, थोड़ा सा मैं शॉर्ट करा देता हूं आपको, देखना कैसे, कहां से शॉर्ट करा सकते हैं। देखो यहां से शॉर्ट करा सकते हैं, यहीं पे आके कंफ्यूजन होता है अक्सर स्टूडेंट को, यहां पे आके कि सर जो एक एक दो दो यूनिट छुट्टे में काम बचता है ना, जो छुट्टे में काम बचता है उसका कुछ तरीका बता दो हमें। मैं बताता हूं वो तरीका है क्या, देखना सामने। वो तरीका ये है, आपने पहाड़ा पढ़ा तेरह का, और वो पढ़ते पढ़ते आप अठहत्तर पर पहुंच गए। अब बचा यूनिट काम कराना है कितना बच्चे, आप टोटल काम कितना है अस्सी, और कितना काम करा चुके हैं सामने देखना मजा आएगा आपको। अस्सी यूनिट टोटल काम कराना है, अठहत्तर आप करा चुके हो, दोनों का डिफरेंस बता दो कितना है, दो। तो बारह घंटे में दो घंटे और बटे टोटल ए का काम, ए की क्षमता कितनी है आठ, दो बटे आठ कर दो, ये आपका आंसर आ जाएगा दो एकम दो, दो चौके आठ, यानी कि बारह सही एक बटे चार घंटे, ऑप्शन नंबर सी। मैंने क्या कहा, मैंने जस्ट इतना कहा कि जितने काम पर आप पहुंचे हो ना, टोटल में से घटा दो, दो आएगा, और बटे में जिसने काम की शुरुआत की उसकी क्षमता कर दो तो दो बटे आठ यानी कि एक बटे चार। कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है कि कौन एक घंटे में कितना करेगा, दो घंटे में कितना करेगा, बात खत्म बस, ठीक है। आंसर कितना आएगा, आंसर आएगा आपका बारह सही एक बटे चार, बिल्कुल सही जवाब। टाइम एंड वर्क समय कार्य वाला ही सवाल है, ये समय कार्य वाला ही सवाल है, ठीक है। तो चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। ये सवाल करो जल्दी से, आंसर बताएंगे। निकले इसका टेम्परेचर डाउन कर दे थोड़ा, जल्दी से बताइए छह कहां से आया बच्चे। हम तेरह को गुणा करके ले गए हैं अस्सी के पास, टोटल काम कराना है अस्सी। शायद आपने टाइम एंड वर्क की वो क्लास भी नहीं की, वो की होगी तो कल वाली पाइप टंकी की क्लास नहीं की है आपने। देखना टोटल काम के पास जाते हैं। तो चलिए, उसने कहा कि दो पाइप ए और बी आठ और बारह घंटे में टैंक को भर सकते हैं। पहले पाइप ए से शुरू करके उन्हें बारी बारी से एक एक घंटे के लिए खोला जाता है, तो टैंक कितने घंटे में भर जाएगा? बच्चे जल्दी से आंसर बताओ, बड़ा प्यार से आपका आंसर आएगा। अगर आप पेन उठाकर कोशिश तो करो यार, जब तक आप पेन नहीं उठाओगे बात नहीं बनेगी। आप अगर वीडियो को देखकर यही कहोगे कि जब तक मुझे पूरा समझ ना आ जाए मैं पेन को हाथ नहीं लगाऊंगा, तो वो चीज तो कभी पॉसिबल ही नहीं है। आप किसी चीज को अच्छी तरह समझ लो, पेन उठाओ आप, आपको लगेगा कि यार मुझे तो भी आई नहीं है वो, आप कोशिश करो पेन से, तो चीजें आपके दिमाग में तभी जाएंगी, तभी जाएंगी चीजें आपके दिमाग में। तो सवाल ने कहा पाइप ए और बी आठ और बारह घंटे में टैंक को भर सकते हैं। भाई ये आठ घंटे में, भाई ये कितने में, बारह में। एलसीएम बता दो, एलसीएम आएगा चौबीस, तो बारह दूनी चौबीस, आठ तिया चौबीस। अब दोनों भरने वाले पाइप हैं, खाली करने वाला पाइप का क्वेश्चन नहीं आया अभी, अभी दोनों भरने वाले पाइप ही चल रहे हैं। तो यहां पर मुझे बताओ शुरुआत किसने की है, ए ने, यानी कि जो ए भाई साहब है वो एक घंटे में कितना भर देंगे, तीन यूनिट। जो बी है वो एक घंटे में कितना भर देंगे, दो यूनिट। तो काम की साइकिल बनेगी दो घंटे की और पांच यूनिट काम हो जाएगा। भाई इस पांच को गुणा करके टोटल काम के पास ले जाओ, क्योंकि मुझे तो टोटल काम कराना है, टैंक को पूरा भरवाना है। तो आप इस पांच को गुणा करके करके चौबीस के पास ले जाओ, चौबीस से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एग्जैक्ट चौबीस हो जाए ठीक है, चौबीस से कम हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चौबीस से ज्यादा नहीं जाना चाहिए। तो पांच का पहाड़ा आप पढ़ो, सब जानते हैं, पढ़ाने की जरूरत नहीं है पांच का पहाड़ा। पांच पूरे पच्चीस, पांच चौके बीस, चार बार जाएगा, चार बार जाएगा, तो कितना हो गया? आठ घंटे में कितना हो गया? बीस यूनिट काम। भाई अभी मुझे चौबीस कराना है, तो टोटल का और इस काम का डिफरेंस कितना है? चार यूनिट। तो आठ घंटे प्लस डिफरेंस कितना है? चार बटे, और एक ही क्षमता कितनी है जिसने काम की शुरुआत की? तीन। भाई इसको आप ऐसे भी कह सकते हो आठ प्लस तीन एकम तीन और एक बटे तीन, भाई चार बटे तीन को ऐसे लिख सकते हो, या फिर कह सकते हो नौ सही एक बटे तीन, आठ और एक नौ सही एक बटे तीन। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब है। कितना आएगा? ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब है, नौ सही एक बटे तीन। नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हमने ज्यादा काम तो नहीं करा दिया इससे। एक सेकंड एक सेकंड, डिफरेंस नहीं कराना बच्चे, हमने ज्यादा काम करा दिया इससे, हमने लिमिट से ज्यादा काम करा दिया, तभी तो एक फालतू गया। अब हाँ हाँ हाँ, एक सेकंड एक सेकंड, यहां पर बीस यूनिट काम है। अब हम दोनों को एक साथ काम नहीं करा सकते, हम दोनों से ना एक साथ काम नहीं करा सकते। देखो गड़बड़ कहां पर हुई है, वो एक से ज्यादा चला गया, यानी कि हमने उसकी लिमिट से ज्यादा काम करा दिया इससे, ए से उसकी लिमिट से ज्यादा काम करा दिया, इसलिए ये वाला कॉन्सेप्ट हो गया गलत। तभी मैं कहता हूं बेसिक से भी हमें चीजें सीखनी चाहिए। तो आप मुझे एक बात बताओ, बीस यूनिट काम किया उन्होंने आठ घंटे में, अब काम करने एक एक करके आएंगे, पहले आएगा ए और वो एक दिन में तीन यूनिट काम करके चला जाएगा, यानी कि नौ घंटे में कितना काम हो जाएगा? नौ घंटे में तेईस यूनिट काम हो जाएगा। नौ घंटे में तेईस यूनिट काम हो जाएगा। बात क्लियर हुई? नौ घंटे में कितना काम हो जाएगा? नौ घंटे में तेईस यूनिट काम हो जाएगा। मुझे तो कराना है चौबीस, यानी कि अभी एक यूनिट काम और कराना है, और इस काम को करने अब कौन आएगा? बी। मैं जानता हूं बी जो है वो दो यूनिट काम करता है एक घंटे में, तो बच्चे मुझे तो एक यूनिट काम कराना है, उसे करेगा एक बटे दो घंटे में, है ना। तो यहां पर एक बटे दो घंटे और जोड़ दो, कितना आएगा? नौ सही एक बटे दो घंटे, चौबीस यूनिट काम पूरा हो जाएगा। आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। ए गलत हो जाएगा क्योंकि हमने उसकी लिमिट से ज्यादा उससे काम करा दिया था। आज के क्वेश्चन वास्तव में बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत गजब के क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल पे चलते हैं, इस सवाल के पास आएंगे। अब बना है सवाल, और यहां पर आकर मैं गारंटी से कहता हूं कि आप फंसोगे, इस सवाल में आप फंसोगे, हंड्रेड परसेंट फंसोगे, क्योंकि यहां पर ना खाली करने वाला पाइप जुड़ गया है और यह कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है आपको, बहुत ज्यादा जरूरी है। देखना कैसे, एक बार सवाल को पढ़िए। एक पाइप किसी हौज को छह घंटे में भर सकता है दूसरा पाइप इसे पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है। यदि दोनों पाइपों को बारी बारी से एक एक घंटे के बाद खोला जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी? यहां पर खाली करने वाला पाइप भी जुड़ा है और बारी बारी से खोला जा रहा है, बारी बारी से खोला जा रहा है। तो बच्चे गौर करना, इसमें कॉन्सेप्ट बताऊंगा आपको मैं कि क्यों हम यहां पर थोड़ा सा सोच समझ कर करते हैं। जब किसी सवाल में बारी बारी वाले सवाल में जब खाली करने वाला पाइप जुड़ गया ना, तो अक्सर हम गलती कहां पर करते हैं और क्यों करते हैं, और हमें आगे से वो गलती नहीं दोहरानी है। गौर करना, पहले अपना वही काम करो, टोटल काम निकालना और क्षमता निकालने तक का। एक जो पाइप है वो छह घंटे में भर सकता है और जो दूसरा पाइप है बी बच्चे वो खाली करने वाला पाइप है और वो उसे पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है। आप एलसीएम बता दो कितना होगा, छह और पंद्रह का एलसीएम तीस है भाई, छह पंजे तीस और पंद्रह दूनी तीस, माइनस का दो क्यों लगाया? माइनस का दो लगाया क्योंकि ये जो पाइप है ना ये खाली करने वाला पाइप है, ये खाली करने वाला पाइप है। देखना गलती कहां पर होगी। अब हुआ क्या, यदि दोनों पाइपों को बारी बारी से खोला गया एक एक घंटे के लिए, यानी कि पहले खोला गया भरने वाले पाइप को, भाई जरूरी सी बात है जब खाली टैंक पड़ा है तो खाली करने वाले पाइप का क्या होगा जब तक भरने वाला पाइप नहीं चलेगा। तो ये लिखने की जरूरत नहीं है कि पहले कौन सा पाइप खोला गया, कोई जरूरत नहीं है लिखने की। बस उसने ये कहना है कि दोनों पाइप को एक एक घंटे के लिए खोला गया, मींस कि पहले भरने वाला पाइप ही खोला गया होगा। भाई जब भरने वाला पाइप भरेगा तभी तो खाली करने वाला खाली करेगा। आप खाली टैंक में से पानी कैसे निकाल सकते हो? नहीं निकाल सकते ना। तो ये कॉमन सेंस की बात है कि अगर उसने कहा दोनों पाइपों को एक एक घंटे बाद खोला गया, मतलब कि पहले भरने वाला पाइप को ही खोला गया होगा। तो पहले एक घंटे में ए ने कितना भर दिया? एक घंटे में ए ने भर दिया पांच यूनिट। अगले एक घंटे में, अगले एक घंटे में इसने दो यूनिट खाली कर दिया। बच्चे इसने दो यूनिट निकाल दिया। पहले एक घंटे के लिए ए को खोला गया, उसने पांच लीटर पानी भर दिया टैंक में। अगले एक घंटे के लिए उसको बंद करके बी को खोला गया तो वो तो एक घंटे में दो लीटर पानी निकाल देगा। तो वास्तव में तो जो साइकिल बनी, जो साइकिल बनी वो तो दो घंटे की बनी है, और दो घंटे में पांच में से दो गए, तीन यूनिट पानी भरा जाएगा, तीन यूनिट पानी भरा जाएगा। अब देखना, अब देखना गलती कहां पर करते हैं हम लोग। हम करते हैं ये तीन है बच्चे, हमें कराना है तीस यूनिट काम, तो मैं तीन का पहाड़ा पढ़ना शुरू करूंगा। देखना गलती कहां पर करते हैं, सीखो सामने देखकर। मैं ना तीन का पहाड़ा पढ़ना शुरू करूंगा और तीस के पास जाऊंगा पहाड़ा पढ़ते पढ़ते। मुझे पता है तीन धाम तीस होता है, तो दस की गुणा यहां भी कर देंगे, दस की गुणा यहां भी कर देंगे, यानी कि बीस घंटे में पूरा तीस यूनिट भर जाएगा। और सर बीस आंसर है जो कि ऑप्शन में ही नहीं है।
और आप कर रहे हो गलत। अगर आप ऐसा करोगे ना तो आप करोगे गलत, बिल्कुल बड़े वाला गलत। आप नोट्स बना रहे हो ना तो ऐसा लिखो और उसे काटो, ताकि जब आप रिवाइज करो तो आपको पता चले कि ये मैंने गलती नहीं करनी है, ये गलती नहीं करनी है। देखना यहां पर इसको लिखो और काटो कि अगर आप इसकी गुणा करते करते 30 के पास जा रहे हो तो आप गलत कर रहे हो। स्पेशली केस है खाली करने वाला पाइप का जब क्वेश्चन होगा। क्यों गलत हो यह भी मैं आपको बताता हूं क्यों आप गलत कर रहे हो। बच्चे एक बात बताओ, किसी भी साइकिल का मतलब क्या है? कोई भी साइकिल का मतलब क्या है कि पहले ए ने 5 लीटर भरा होगा, फिर बी ने 2 लीटर निकाल दिया होगा, फिर ए ने 5 लीटर भरा होगा, फिर बी ने 2 लीटर निकाल दिया होगा, फिर ए ने 5 लीटर भरा होगा, फिर बी ने 2 लीटर। यानी कि ये साइकिल 5 2 5 2 की चल रही है, यानी कि ये 5 भरेगा 2 निकालेगा, 5 भरेगा 2 निकालेगा। तो ऐसे कर करके आप साइकिल पे ले जाकर 30 के पास पहुंच रहे हो। मतलब आप कहना चाहते हो कि पहले पाइप में 32 लीटर पानी भरा गया होगा, पहले लास्ट की जो साइकिल है, सोचो पेन को साइड में रख के जरा सोचो कि लास्ट की साइकिल में पहले 32 लीटर पानी भरा गया होगा, फिर 2 लीटर निकाला गया होगा, तब जाकर 30 भरा है। मतलब तो यही बना, यस और नो। आपके कहने का मतलब जो साइकिल में आपने 10 से गुणा की है ना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि लास्ट में क्या हुआ होगा, पहले 32 लीटर पानी भरा होगा, फिर उस खाली करने वाले ने 2 लीटर निकाला होगा और 30 बना होगा। यही मतलब है। क्या यह पॉसिबल है? क्या यह पॉसिबल है? यस और नो में जवाब दो मुझे। क्या यह पॉसिबल है कि 30 लीटर की कोई टंकी है उसमें आप 32 लीटर पानी भर दो? क्या यह पॉसिबल है बच्चे? आप मुझे बताओ कि 30 लीटर की टंकी में आप 32 लीटर पानी भर दो। नहीं, पॉसिबल नहीं है। तो इस वजह से यह साइकिल वाला कॉन्सेप्ट यहां पर गलत होता है। इसीलिए यह मैं आपको बिल्कुल बारीकी बता रहा हूं कि हमें, हम रट लेते हैं चीजों को, हमें पता ही नहीं होता कि यह क्यों हुआ ऐसा। खाली करने वाले में हम दूसरा कॉन्सेप्ट क्यों लगाते हैं? वो इसीलिए लगाते हैं कि लास्ट की जो साइकिल है ना, उसमें आपने 32 भरा होगा, फिर खाली करने वाली चली होगी। भाई साइकिल का मतलब है कि ए पहले फिर बी बाद में, ए पहले फिर बी बाद में, तो लास्ट में पहुंचते पहुंचते 32 भरा होगा, फिर 2 खाली हुआ होगा, तब जाकर 30 बना होगा, ये वाला 30। लेकिन ये तो पॉसिबल केस ही नहीं बनता, मतलब कि यहां पर आपको कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा। तो ये कॉन्सेप्ट तो हो गया गलत। अब इस खाली करने वाले में थोड़ा सा एडवांस में क्या सोचे, मैं आपको बताता हूं। थोड़ा सा एडवांस में क्या सोचें आप, जो टोटल काम है ना, इसमें से ये भरने वाला पाइप, भरने वाला पाइप की क्षमता कितनी है? 5। ये गलती सुधरवा रहा हूं कि गलती सुधारनी कैसे है।
आप इस टोटल काम में से, इस टोटल में से भरने वाले की क्षमता को माइनस करो, कितना आएगा? 25 यूनिट। हमेशा ऐसा ही करना है, हमेशा, कभी गलती नहीं करोगे आप, कभी गलती कर ही नहीं सकते अगर आप ऐसा करोगे तो। टोटल काम में से भरने वाले की क्षमता को माइनस करो 25। अब इस 3 को 25 के पास ले जाओ, अब गुणा करके 25 के पास ले जाओ, कभी जीवन में गलती नहीं करोगे इस तरह के सवालों में। क्या करना है, टोटल में से ये भरने वाले की क्षमता माइनस कर दो, आया 25 लीटर, यानी कि अब 3 को गुणा करके 25 के पास ले जाओ, फिर आप आगे एक एक करके करवा देंगे काम। फिर फिर हम फिर हम जोड़े में पेड़ में काम नहीं कराएंगे, फिर हम एक एक करके काम करवाएंगे। तो भाई 3 का पहाड़ा, अब मुझे 30 से मतलब नहीं है, 3 को मुझे 25 के पास ले जाना है बस। अब करो, अब आप गलती नहीं करोगे, अब आप बिल्कुल भी गलती नहीं करोगे। देखना कैसे भाई, 3 का पहाड़ा अगर मैं 8 बार पढ़ दूं तो 8 की गुणा इधर भी करनी है, कितना आएगा 16, और ये कितना है 8 तिया 24, 24 हो गया ना, 24 हो गया बस। अब टोटल काम 30 है, टोटल काम 30 है, 30 के पास जाना है तो भरने वाला पाइप आएगा ये ए, और ये 5 लीटर पानी भर देगा अगले एक घंटे में। कितना हो गया 24 और 5 29, और 17 घंटे हो गए। अभी पूरा काम नहीं हुआ, अभी पूरा नहीं हुआ। 24 के बाद ए आया, 5 लीटर भर दिया, 29 हो गया। अब भाई साहब आएंगे बी और वो 29 में से 2 को निकाल जाएंगे। भाई साहब आएंगे बी और वो 29 में से 2 को निकाल जाएंगे अगले एक घंटे में। घंटे हो गए 18 और कितना बचा, 29 में से 2 गए 27, 29 में से 2 गए 27। फिर आएगा ए और मुझे काम कराना है केवल 3 यूनिट, 30 तक पहुंचना है, 27 में 3 यूनिट काम कराना है। तो भाई अगला आएगा ए और वो 5 यूनिट काम एक घंटे में करता है, तो 1 यूनिट काम 1/5, तो 3 यूनिट काम कितने में, 3/5 घंटे में। तो 18 प्लस 3/5, 18 प्लस 3/5 में पूरा 30 यूनिट काम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब। और ये कॉन्सेप्ट मैं फिर से रिपीट करता हूं, देखना सामने देखना। करना क्या है, गलती क्या की वो मैंने आपको समझा दी, उस गलती को कैसे सुधारें इसको मैं रिपीट करता हूं। क्या करना है, जो टोटल है ना उसमें से भरने वाली जो एफिशिएंसी है, भरने वाली क्षमता, खाली करने वाली नहीं, भरने वाली, उसको माइनस करो, मिला 25। अब इस 3 को गुणा करके 25 के आसपास ले जाओ, तो 3 अट्ठे 24 और 2 अट्ठे 16, 24 आ गया। अब आएगा ए और वो 5 यूनिट भर देगा, हो गया 29 अगले एक घंटे 17 में। अब आएगा बी, वो खाली करेगा 29 में से 2 अगले एक घंटे में, यानी कि 18 घंटे में 27 यूनिट भरेगा। फिर आएगा ए और मुझे तो काम केवल 3 कराना है, अब 27 और 3 30, ये 5 यूनिट भरता है एक घंटे में, तो 1 यूनिट भरेगा 1/5, तो 3 भरेगा 3/5 में, यानी कि 3 यूनिट हो जाएगी पूरी और 3/5 घंटे, यानी कि 18 सही 3/5 घंटे में।
बहुत बढ़िया। और ये क्वेश्चन अल्टीमेट है जो मैं आज करा रहा हूं आपको सारे के सारे। अब ये सवाल में आप गड़बड़ नहीं करोगे, हंड्रेड परसेंट कहता हूं, कोई गड़बड़ होगी ही नहीं आपको। जब भी खाली करने वाला पाइप आए ना तो ध्यान रखना कि गुणा को करके नहीं जाना है, थोड़ा सा बच के चलना है खाली करने वाले पाइप से। एक नल किसी हौज को 10 मिनट में भरता है, भाई कोई नल है वो उसे 10 मिनट में भरता है, दूसरा नल 12 मिनट में खाली कर देगा। बच्चे दूसरा जो नल है ना वो खाली करने वाला है और ये 12 मिनट में खाली कर देगा। 10 और 12 का एलसीएम कितना है? 10 और 12 का एलसीएम आप कहेंगे सर 60 होगा, तो 12 पंजे 60 माइनस का 5 क्यों कि खाली करने वाला है, और 10 छिक्के 60, इतना आपने किया। अब यदि बारी बारी से एक एक मिनट के लिए खोला जाए तो पहले भरने वाला पाइप ही खोला जाएगा, क्योंकि टैंक खाली पड़ा है और खाली टैंक में पहले भरने वाला पाइप खोला जाता है, तभी तो खाली वाले का काम बनेगा। तो पहले एक को खोला गया एक मिनट के लिए और एक मिनट में इसने कितना भर दिया, 6 यूनिट। फिर खोला गया बी को अगले एक मिनट के लिए और इसने 5 यूनिट निकाल दिया भाई इसमें से। तो वास्तव में तो साइकिल 2 मिनट की बनी और 6 में से 5 गए, 1 यूनिट भरा गया। यानी कि वास्तव में जो साइकिल बनी है वो 2 मिनट की बनी है और 6 लीटर भरा गया पहले मिनट में, अगले मिनट में 5 लीटर निकल गया, तो 2 मिनट में केवल 1 लीटर भरा गया है पानी। ओके, अब इसको गुणा करके आप 60 के पास ले जाओ तो 60 से इधर भी गुणा कर दो, 60 से इधर भी गुणा कर दो, आप कहेंगे सर 120 मिनट में टोटल काम हो जाएगा 60। क्या अगर आप ऐसा करोगे तो आप सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो? मुझे इतना बता दो, मुझे एटलीस्ट ये लगेगा कि जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं वो मैं सही पहुंचाऊं। मुझे बता दो कि मैंने एक को 60 पहुंचाना है तो 60 यहां भी, 60 यहां भी, 120 मिनट 60, क्या मैंने सही किया है या गलत किया है? ये आप बता दो कि क्या क्या मैंने सही किया गलत, यस और नो में। क्यों गलत किया है? क्योंकि यहां पर खाली करने वाला पाइप है, खाली करने वाला पाइप है। अगर आप ऐसा करते हो, 60 से गुणा करते हो, it means आप कहना चाहते हो कि सबसे लास्ट में जाकर, सोचो सुनो, सबसे लास्ट में जाकर जो पाइप है वो 65 लीटर भरा होगा, फिर खाली करने वाले ने अपना 5 खाली किया होगा, तब जाकर 60 पहुंची होगी बात। क्या यह पॉसिबल है? Is it possible कि किसी 60 लीटर की टंकी में मैं पैंसठ, पैंसठ लीटर पानी भर दूं? क्या यह कभी पॉसिबल है किसी 60 लीटर की टंकी में मैं 65 लीटर पानी भर दूं? कभी पॉसिबल नहीं है। मतलब कि यह वाला कॉन्सेप्ट खाली करने वाले में नहीं बनेगा। तो थोड़ा सा उसमें संशोधन करना होता है, तरीके में थोड़ा सा संशोधन करना होता है खाली करने वाले केस में। क्या करना है बच्चे, जो टोटल है ना क्षमता, जो टोटल क्षमता है, इसमें क्या करना है, इसमें से आप भरने वाला जो पाइप है उसकी क्षमता को घटा दो, बनेगा कितना, 55। अब आप इस एक को 55 के पास ले जाओ गुणा करके, इस एक को पचपन के पास गुणा करके ले जाओ तो क्या करेंगे भाई, एक की गुणा पचपन में करेंगे तो इधर भी पचपन में होगी, इधर भी पचपन में होगी, सॉरी सॉरी चौवन आएगा, चौवन आएगा, पचपन नहीं, साठ में से गए चौवन आएगा, ये चौवन आएगा, चौवन। तो चौवन की गुणा भाई इसमें भी करो तो चौवन की गुणा इसमें भी होगी, कितना आएगा 108 मिनट। 108 मिनट में चौवन यूनिट भर गया, 108 मिनट में 54 यूनिट भरा के नहीं? जी सर भर गया। अब काम करने कौन आएगा? जिसने काम की शुरुआत की, और काम की शुरुआत तो ए ने की है, और वो आके पूरा छह यूनिट, और मुझे छह ही चाहिए भाई, साठ करने के लिए छह चाहिए और वो छह ही भर देगा अगले एक मिनट में। तो टोटल काम क्या हो गया 109 मिनट में कितना, 60 यूनिट काम, यानी कि आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। ए को कभी सही मत कर देना, ए को कभी सही मत कर देना। अगर बारी बारी वाला सवाल आए ना और खाली वाला पाइप जुड़ा हो तो सोचना कि सर ने बड़े डीप तरीके से समझाया है, हमें कभी ये ऐसे गलती नहीं करनी है। ठीक है, अगला सवाल। आज की क्लास में स्पेशल मैंने ऐसे सवाल रखे हैं, स्पेशल सवाल रखे हैं मैंने। क्यों? अक्सर स्टूडेंट गलती करते हैं। भाई मैं आपको पूरे वीक पढ़ा दूं टाइम एंड वर्क और पाइप और टंकी, और सवाल बन जाए बारी बारी वाला, एक सवाल बने किसी एग्जाम में बारी बारी वाला, और वो सवाल मैं ढंग से ना पढ़ाया हूं पूरे वीक में, तो मेरे पूरे वीक की मेहनत बेकार है। टाइम एंड वर्क आपकी लाइफ में कभी काम नहीं आएगा आपका। अगर वो सवाल मैंने आपको गलत नहीं पढ़ाया और आपने गलत कर दिया ना, तो पूरा सप्ताह टाइम एंड वर्क पे बेकार गया आपका। तो एक एक चीज को बड़े गौर से, बड़े प्यार से समझना बहुत जरूरी है। देखना, दो पाइप किसी टंकी को अलग अलग 20 मिनट और 25 मिनट में भर सकते हैं, दोनों बारी बारी से एक एक मिनट के लिए खोले गए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। देखो दोनों भरने वाले पाइप हैं, लेकिन इसने क्लियर नहीं किया कौन सा पाइप पहले चलेगा। आप पहले वाले पाइप को मान लो, आप पहले वाले पाइप को मान लो कि पहले वाला पाइप पहले खोला गया है, जो पाइप ए है ना, जो 20 मिनट में भर रहा है, उसको पहले खोला गया। हालांकि इसको मेंशन करना था भरने वाले पाइप में कि पहले कौन सा खोला गया, तो आप मान लो कि ये 20 वाला यही पहले खोला गया है। अब भरने वाला है तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, भरने वाले पाइप में तो ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। सोचने की जरूरत कहां होती है? जहां खाली करने वाला पाइप जुड़ा होता है। इसमें तो अपना वही टाइम एंड वर्क वाला कॉन्सेप्ट है कि पाइप ए 20 मिनट में, पाइप बी 25 मिनट में, बच्चे दोनों को गुणा करेंगे कितना आएगा 100, तो 20 पंजे 100, सॉरी एलसीएम लेंगे 100 और 25 चौके 100 और 20 पंजे 100। अब पहले खोला गया ये, तो भाई ए पाइप खोला गया एक मिनट के लिए और ये इसमें पांच यूनिट भर देगा। फिर बी खोला गया अगली एक मिनट के लिए और इसने चार यूनिट भर दिया। तो आप कहेंगे सर दो मिनट में, आप कहेंगे सर दो मिनट में ना नौ यूनिट भरा है।
इसमें सोचने की जरूरत नहीं है, अब दोनों पाइप भरने वाले हो ना, उसमें ज्यादा मत सोचो, उसमें तो इस 9 को गुणा करके 100 के पास ले जाओ। तो आप कहेंगे सर 11 की गुणा कर दो, तो 11 की गुणा यहां भी कर देंगे तो 22 मिनट में, तो 22 मिनट में कितना भर गया, 99। बच्चे 100 और 99 का डिफरेंस कितना है, 100 और 99 का डिफरेंस है एक, एक डिफरेंस है ना, तो 100 और 99 का डिफरेंस एक है, तो करना क्या है, 22 सही एक डिफरेंस है और बटे पांच, 22 सही एक बटे पांच आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, 22 सही एक बटे पांच। आप इसे वैसे भी कर सकते थे कि 99 हो गया है, 99 हो गया है, एक यूनिट काम कराना है और इस एक यूनिट काम को करने कौन आएगा बच्चे, आएगा ए, और वो 5 यूनिट भरता है एक मिनट में। भाई क्षमता का मतलब यही होता है, तो एक यूनिट कितने में भरेगा, एक बटे पांच मिनट में, और मुझे एक यूनिट ही कराना है तो एक बटे पांच मिनट इसमें ऐड कर दोगे, तो आंसर कितना होगा, 22 सही एक बटे पांच, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब है। सभी का आंसर बिल्कुल सही है। चलिए आगे चलते हैं, कुछ इस तरह के सवाल देख लो, बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या होगा, बताएंगे भाई सवाल का आंसर क्या होगा। सर जी बी वाले से करवा दो, बी बी वाले से करवा दो। अरे भाई एक बात को कितनी बार लिखते हो तुम। देखना, पानी से भरी 12 बाल्टियों से एक टंकी भरी जा सकती है। कोई टंकी है, आप 12 बाल्टी भरो, 12 बाल्टी भरो, उसमें टंकी में डाल दो, टंकी पूरी भर जाएगी, ऐसा सवाल कहना चाह रहा है। जबकि प्रत्येक बाल्टी में 13.5 लीटर पानी आता है। तो यहां से आप क्या मुझे बता सकते हो कि टंकी की क्षमता कितनी है, कितना पानी टंकी में आएगा भाई? और उसने कहा इस टंकी को 9 लीटर क्षमता वाली कितनी बाल्टियां भरी जा सकती हैं। आसान है सवाल तो भाई, 12 बाल्टियों से मैं किसी टंकी को भर सकता हूं और एक टंकी में साढ़े एक बाल्टी में 13.5 लीटर पानी बनता है, तो टंकी में टोटल पानी कितना आएगा? आप कहेंगे 12 गुणा साढ़े तेरह, यही कहेंगे, है ना। तो कितना आएगा, बारह पंजे साठ, बारह तिया छत्तीस और छह बयालीस, चार बारह बारह और चार सोलह, एक सौ बासठ, यानी कि एक सौ बासठ लीटर पानी आएगा। कितना आएगा? एक सौ बासठ लीटर पानी आएगा टंकी में। बात क्लियर है। अब उसने कहा इस टंकी में से ना 9-9 लीटर की कितनी बाल्टियां निकाली जा सकती हैं। आसान है भाई, एक सौ बासठ लीटर पानी टंकी में है और वो कह रहा है 9-9 लीटर की कितनी बाल्टियां निकालूं, तो बटे 9 कर दो तो कितना आएगा, 18 बाल्टी। कितना आएगा, 18 बाल्टी, यानी कि 18 बाल्टी आप 9-9 लीटर की उस टंकी में से निकाल सकते हो। इससे आसान सवाल मुझे नहीं लगता कुछ होगा।
देखो तीन पाइप आ गए, अब दो है, हाँ एक एक तीन वाला भी करा दूंगा मैं आपको, टेंशन ना लो। सवाल कह रहा है कि पाइप ए किसी टंकी को चार घंटे में और पाइप बी छह घंटे में भरता है, दोनों पाइप बारी बारी से एक घंटे के लिए खोले जाएं तो पाइप ए द्वारा शुरू किया जाए तो टैंक कितने समय में भर जाएगा? जल्दी से करो, आसान है, आसान है, आसान है, जल्दी से करो। अब बारी बारी वाले सवाल का कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में छप चुका है और आप उसे बड़े आराम से अब कर लोगे, ठीक है भाई। अब कल तो आपकी रिवीजन क्लास है, है ना, कल रिवीजन क्लास है आपकी सैटरडे में पूरे वीक की, संडे में आपकी पूरे अब तक का रिवीजन जितना हो चुका है सिलेबस उसका रिवीजन होगा। और मंडे से बच्चे हम बड़ा इंपॉर्टेंट बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक शुरू करेंगे जिसका नाम है परसेंटेज। परसेंटेज टॉपिक है बच्चे, उस क्लास को जरूर करना जो पहले दिन की पहली क्लास है। उसका रीजन मैं बताता हूं। परसेंटेज चैप्टर पढ़ोगे ना तो आप, मैं परसेंटेज चैप्टर का एक कॉन्सेप्ट समझाता हूं, उससे पूरा परसेंटेज खत्म कर दूंगा, उसी से पूरा प्रॉफिट लॉस, उसी से पूरा डिस्काउंट, उसी से पूरा साधारण ब्याज और उसी से पूरा चक्रवृद्धि ब्याज, एक कॉन्सेप्ट से। तो परसेंटेज की पहले दिन की पहली क्लास करना बहुत जरूरी है। बीच में आप एक आध गोल कर देना, लेकिन पहली क्लास जरूर लेना। मंडे में परसेंटेज शुरू करेंगे और ये चार चैप्टर हैं, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस और आपका एस I C I, इनको हम एक ग्रुप में अलग करेंगे। बचेगा आपका टाइम स्पीड डिस्टेंस, उसको हम सबसे लास्ट में, और मेंसुरेशन सबसे लास्ट में करेंगे, ठीक है। तो ये सवाल बताएंगे जल्दी से। पाइप ए खाली टंकी को चार घंटे में, भाई पाइप ए है वो चार घंटे में और जो पाइप बी है वो छह घंटे में भरता है। दोनों भरने वाले पाइप है तो टेंशन लेने की नहीं है, भरने वाले पाइप है तो टेंशन लेनी नहीं है। आप गुणा करेंगे, सॉरी एलसीएम लेंगे बारह, तो छह दूनी बारह, चार दिया बारह। उसने कहा ए से शुरू किया गया तो पहले ए जो है वो एक घंटे में, बच्चे एक घंटे में तीन यूनिट भर देगा। फिर आएगा बी, वो एक घंटे में कितना भर देगा, वो दो यूनिट भर देगा। तो बात बनी दो घंटे की और दो घंटे में पांच यूनिट भर गया, दो घंटे में पांच यूनिट भर गया। अब इस पांच को गुणा करते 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 बारह के पास ले जाओ, तो दो से गुणा करेंगे, इधर भी दो से गुणा करेंगे, दो दूनी चार और पांच दूनी दस। बारह और दस का डिफरेंस कितना है, बारह और दस का डिफरेंस है दो, जो कि तीन से कम है, तीन से बड़ा नहीं होना चाहिए। देखो वो केस में हमने गलती कर दी थी, तीन से छोटा होना चाहिए डिफरेंस। तो कितना आएगा, चार सही, और डिफरेंस कितना है दो बटे तीन। आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि चार सही दो बटे तीन में पूरा बारह लीटर पानी भर जाएगा, बारह यूनिट। चार सही दो बटे तीन कहो या फिर चार घंटे और दो बटे तीन घंटों को मिनट में बदलेंगे, दो बटे तीन घंटों को साठ से गुणा करके तो बीस से करेंगे तो चार घंटे और बीस मिनट, चार घंटे बीस मिनट में पूरी टंकी भर जाएगी, है ना। चलिए आगे चलते हैं।
ये सवाल बताइए, बताएंगे जल्दी से इस सवाल का आंसर क्या होगा। दो भरने वाले पाइप पी और क्यू मिलकर एक टैंक को चार मिनट में क्रम से 20 लीटर प्रति मिनट और 30 लीटर प्रति मिनट की दर से भर सकते हैं। यदि पाइप are भरा हुआ टैंक भरा हुआ टैंक आठ मिनट में खाली कर सकता है तो पाइप are की दर क्या है? बड़ा आराम सा, बड़े आराम से और बड़े प्यार से करेंगे सवाल को, बहुत आसान है, बहुत आसान है देखना। उसने कहा पाइप पी और क्यू अगर दोनों मिल जाएं तो चार मिनट में वो पूरी टंकी को भर देंगे। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है ये, पाइप टंकी से ज्यादा कि दो आदमी अगर लग जाएं तो काम को चार मिनट में कर देंगे, और पाइप एक बंदे की क्षमता दी हुई है बच्चे 20 लीटर प्रति मिनट का मतलब है कि वो एक मिनट में 20 लीटर पानी डाल सकता है, एक मिनट में। आपको यहां पर एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है। एलसीएम हम कब लेते हैं? जब हमें उनका टोटल काम का समय दिया हो कि पूरी टंकी को भरने में इतना समय लिया, बी ने पूरी टंकी को भरने में इतना समय लिया, तब जाकर हम एलसीएम लेते हैं। लेकिन यहां पर तो उसने ऑलरेडी हमको एफिशिएंसी क्षमता दे दी है कि पाइप जो पी है उसकी क्षमता 20 लीटर प्रति मिनट, एफिशिएंसी ही दे दी, क्षमता ही दे दी, और पाइप बी की जो क्षमता है वो 30 लीटर प्रति मिनट है, ये उसकी एफिशिएंसी दे दी, ये उसकी क्षमता दे दी, तो आपको एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है। एलसीएम मैंने बताया कब लेते हैं। तो यहां पर अगर मैं पी और क्यू की क्षमता को मिला दूं बच्चा, अगर दोनों की एफिशिएंसी को मिला दूं तो आप कहेंगे सर 20 प्लस 30, यानी कि दोनों की क्षमता कितनी हो जाएगी, दोनों की एफिशिएंसी एक मिनट का काम हो जाएगा 50, एक मिनट का। और उन्होंने तो चार मिनट में पूरी टंकी भर दी मिलकर, तो टोटल काम या पूरी टंकी की क्षमता बता सकते हो, टोटल वर्क कितना होगा? आप कहेंगे सर क्षमता है 50 और वो चार मिनट में भर सकते हैं, तो सर 200 यूनिट काम हो जाएगा, पूरा पूरा काम हो जाएगा 200 यूनिट। सवाल ने कहा अगर पाइप are इसे 8 मिनट में खाली कर दे तो पाइप are की दर क्या है? भाई पाइप are अगर 8 मिनट में खाली करता है, पाइप जो आर है वो 8 मिनट में कितना यूनिट खाली करता है? 200 यूनिट। तो एक मिनट में कितना करेगा? आप कहेंगे सर 200 बटे आठ, यानी कि एक मिनट में करेगा 25 यूनिट, और एक मिनट में किया गया कार्य ही उसकी क्षमता हो जाएगी। भाई एक मिनट में किया गया काम ही क्या होता है? एफिशिएंसी होती है। कितना आ जाएगा? 25। आप सभी का आंसर बिल्कुल सही जवाब है। अगला सवाल करते हैं, ये सवाल करो।
बताओ जल्दी से क्या होगा, देखेंगे सवाल। इसके बाद दो सवाल बचे, बड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल हैं दोनों, बड़े बड़े से हैं और इंपॉर्टेंट भी हैं। ये सवाल कर लो पहले जल्दी से। उसने कहा यदि एक टंकी में लगे दो पाइप एक साथ खोले जाएं तो टंकी 12 घंटे में भर जाती है। अगर दोनों पाइप खोले जाएं तो टंकी 12 घंटे में भर जाती है। यदि एक पाइप दूसरे से 10 घंटे जल्दी भरे तो दूसरा पाइप टंकी को भरने में कितना समय लेगा। देखो इसमें कुछ चीजें आपको माननी है, एक कुछ चीजें माननी है। मैंने पाइप ए मान लिया, मैंने पाइप बी मान लिया। अब उसने एक बात कही है कि दोनों पाइप, सॉरी, एक पाइप दूसरे से 10 घंटे जल्दी भरता है, किसी टंकी को दूसरे से जल्दी भरता है, तो दूसरा पाइप कितने घंटे में भरेगा। अगर मैं कहूं दूसरा पाइप 15 घंटे में भर सकता है टंकी को, दूसरा पाइप 15 घंटे में टंकी को भर सकता है, तो पहला पाइप कितने में भरेगा? 10 घंटे जल्दी, 5 घंटे में भर देगा। भाई मैंने माना, ऑप्शन से उठाता हूं, मैंने माना दूसरा पाइप 15 घंटे में टंकी को भर सकता है, तो पहले वाला पाइप तो 10 घंटे जल्दी भर रहा है, वो तो 5 घंटे में भर रहा है। एलसीएम लेंगे 15, 15 एकम 15, 5 तिया 15। अगर दोनों पाइप मिल जाएं, अगर दोनों पाइप मिल जाएं तो 15/4 घंटे में टंकी को भर देंगे, लेकिन उसने तो कहा है कि 12 घंटे में टंकी भर जाएगी अगर दोनों पाइप मिले तो। लेकिन यहां पर तो जैसे ही मैंने ऑप्शन बी मा, ए माना तो दोनों पाइप मिलकर तो 15/4 घंटे में टंकी को भर रहे हैं, मतलब मैंने जो माना है वो गलत है, तो हटाओ इसे। पहला ऑप्शन मैंने गलत मान लिया। दूसरे पे चलते हैं कि अगर दूसरा पाइप 10 घंटे में भर रहा है तो पहला पाइप 10 घंटे जल्दी, वो 0 घंटे में भरेगा, ये तो हो ही नहीं सकता, हटाओ। 20 मान लेते हैं कि अगर दूसरा पाइप 20 घंटे में भर रहा है तो पहला पाइप 10 घंटे जल्दी, 10 घंटे जल्दी यानी कि वो 10 घंटे में ही भर देगा। 10 घंटे इसमें से माइनस करेंगे, एलसीएम आएगा 20, 20 एकम 20, 10 दूनी 20। दोनों अगर मिल जाएं तो भाई 20 बटे 2 और 1 3, ये तो 20 बटे 3 घंटे में भरेंगे। लेकिन सवाल ने तो कहा कि अगर दोनों को मैं खोल दूं तो ये 12 घंटे में भर जाएगी, मतलब कि मैं सी ऑप्शन भी गलत मान के चला हूं। तो फिर मुझे डी ऑप्शन चेक करना है कि दूसरा पाइप 30 घंटे में भर रहा है तो पहला पाइप 10 घंटे जल्दी यानी कि 20 घंटे में। भाई एलसीएम ले लो, आएगा 60, तो 60 बटे 30 2, 60 बटे 20 3। अगर दोनों मिल जाएं तो 60 बटे 3 और 2 5, कितना आएगा 12 घंटे। और सवाल ने कहा भी यही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी में जो मान के चला हूं वो बिल्कुल सही मान के चला हूं। इस तरह के सवालों को ऑप्शन से आपको उड़ाना पड़ेगा। अब चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो सबसे लास्ट के हैं, सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल देखना।
यह सवाल अक्सर बहुत परेशान करता है मॉक टेस्ट में। बच्चा आप कोई भी मॉक टेस्ट उठा लो, मॉक टेस्ट में तो ये बहुत आते हैं, भर भर के आते हैं जो डायमीटर व्यास वाले सवाल हैं। देखना, एक पानी की टंकी में तीन पाइप लगे हैं जिनके व्यास डायमीटर क्रम से एक सेंटीमीटर, एक बटे एक से एक बटे तीन सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर है। सबसे बड़ा पाइप उस टंकी को इकसठ मिनट में भर लेता है। सभी के बहने वाला जल यदि उनके व्यास के वर्ग का अनुपात हो। बच्चे बहने वाला जल, ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है, ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पूरे सवाल की रीढ़ की हड्डी है ये सवाल कि सभी में बहने वाला जल, बहने वाला जल का मतलब है उन पाइप की क्षमता, उन पाइप की एफिशिएंसी, उन पाइप की एफिशिएंसी, उन पाइप की क्षमता कि सभी में बहने वाला जल यदि उनके व्यास के वर्ग के अनुपातिक है तो तीनों पाइपों को एक साथ खोल देने की स्थिति में जलाशय कितने समय में भर जाएगा। अब सुनो, पहले तो मुझे बताओ इनके व्यास का क्या रेशियो है, डायमीटर का क्या रेशियो है, पाइप ए, पाइप बी और पाइप सी। आप कहेंगे पहले का एक सेंटीमीटर है, दूसरे का तीन एकम तीन और एक चार बटे तीन सेंटीमीटर है और तीसरे का दो सेंटीमीटर है। बच्चे आप तीन की गुणा कर दो क्योंकि ये इजी बनाना है मुझे, तो तीन एलसीएम ले लो नीचे नीचे डिनोमिनेटर का, तो तीन की गुणा इसमें भी कर दो तो ये तीन बन जाएगा, तीन से तीन कटेगा ये चार बचेगा और तीन की गुणा इस दो में करोगे तो छह आएगा। सामने देखो पता भी नहीं चलेगा, ऊपर नजर उठाओगे सर जी ये छह कहां से ले आए आप, सामने देखोगे तभी तो पता चलेगा। मैंने क्या किया, जो ये बटे में तीन था ना, मैंने तीनों में गुणा कर दी, तो तीन एकम तीन, ये तीन से तीन कट गया चार बचा और तीन की दो में गुणा होगी तो छह आएगा। ये इनके व्यास का, व्यास का रेशियो बन गया। अब इस लाइन पे आ जाओ, ये लाइन कहती है कि सभी में बहने वाला जो जल है ना, सभी की जो क्षमता है, बहने वाला जल का मतलब है एफिशिएंसी, उनकी क्षमता। तो सभी में बहने वाला जल उनके व्यास के वर्ग के अनुपात है। तो अगर मैं क्षमता की बात करूं, बहने वाला जल क्षमता की बात करूं, तो व्यास का वर्ग कर दो, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, छह का स्क्वायर। तो भाई क्षमता का रेशियो क्या हो गया, नौ, सोलह और छत्तीस। ये इनकी क्षमता आ गई तीनों पाइप की, तीनों पाइप की क्षमता आ गई, ऐसा सवाल ने कहा। अब ऊपर चलो थोड़ा सा, उसने कहा सबसे बड़ा जो पाइप है ना वो टंकी को इकसठ मिनट में भर देगा, सबसे बड़ा पाइप। तो सबसे बड़ा पाइप तो यही होगा जिसकी क्षमता सबसे ज्यादा है। तो भाई अगर मैं टोटल वर्क आपसे पूछूं तो आप कहेंगे सर क्षमता है छत्तीस, और इकसठ मिनट में भर देगा, तो छत्तीस गुणा इकसठ ये हमारा टोटल वर्क है। ये हमारा टोटल वर्क है कि सबसे बड़े पाइप की जो एफिशिएंसी है वो छत्तीस यूनिट है और वो इकसठ मिनट में भर देगा, तो मतलब छत्तीस गुणा इकसठ ये टोटल काम है। तो सवाल ने आपसे कहा कि तीनों को अगर मैं एक साथ खोल दूं तो आप कहेंगे अगर मैंने तीनों को एक साथ खोला तो भाई छत्तीस गुणा इकसठ ये टोटल काम है, और तीनों की क्षमता जोड़ेंगे कितना आएगा सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस और छत्तीस इकसठ, तीनों की क्षमता को जोड़ दो तो आप इकसठ से इकसठ गया तो काम कितने दिन में हो जाएगा छत्तीस दिन में, छत्तीस मिनट सॉरी कितने में छत्तीस मिनट में, क्योंकि सवाल छत्तीस मिनट में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर हुई चीजें? क्या करना है, उसने बोला है कि सभी में बहने वाला जो जल है उनके व्यास का वर्ग, यानी कि उनका जो डायामीटर है ना उसका स्क्वायर कर दो तो उनकी एफिशिएंसी का रेशियो, उनकी क्षमता का रेशियो मिलेगा। अब उसने कहा जो सबसे बड़ा पाइप है वो टंकी को इकसठ मिनट में भर सकता है, तो सबसे बड़े पाइप की क्षमता तो मेरे पास छत्तीस है, तो टोटल काम निकालूंगा छत्तीस गुणा इकसठ मिनट, छत्तीस गुणा इकसठ टोटल काम हो गया। उसने कहा इसे अगर तीनों पाइप भरने में लग जाए तो कितने मिनट में भर देंगे, तो टोटल क्षमता को जोड़ा इकसठ आया, इकसठ से डिवाइड कर दिया, आंसर मिला मुझे छत्तीस मिनट, छत्तीस मिनट में वो उसे भर देंगे। ओके, तो चलो आज का लास्ट सवाल है और ये रहा लास्ट सवाल। तीन पाइप खुलवाने की बात कर रहे थे दो तीन बच्चे, सर तीनों पाइपों को खुलवाकर बारी बारी से भरवाओ, पता नहीं क्यों तो तुम पाइपों को खुलवा रहे हो। अबे करो जल्दी से, सवाल का आंसर क्या होगा बताओ जल्दी से, आंसर क्या होगा देखना। उसने कहा दो नल ए और बी किसी टंकी को दस और बारह मिनट में भर सकते हैं और तीसरा नल उसे पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है। बहुत अच्छे। यदि तीनों नल को क्रम से एक एक मिनट के बाद खोला गया, तीनों नल को क्रम से एक एक मिनट बाद, यानी कि पहले ए फिर बी और फिर सी, पहले ए फिर बी फिर फिर सी, तो टंकी कितने समय में भर जाएगी? कॉन्सेप्ट क्लियर है ना? तो सवाल आपको कुछ एक परसेंट भी परेशान नहीं करेगा अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो, जो मैंने समझाया। देखना पाइप ए जो है वो उसे दस घंटे में दस मिनट में, पाइप बी जो है वो बारह मिनट में, और पाइप सी खाली करने वाला है तो पंद्रह मिनट में खाली कर देगा। भाई एलसीएम कितना आ गया साठ, तो दस छिक्के साठ, बारह पंजे साठ और पंद्रह चौके साठ। माइनस में क्यों? क्योंकि ये खाली करने वाला है। अब एक एक मिनट के लिए खोलो, क्या फर्क पड़ता है? कुछ भी नहीं पड़ता फर्क भाई। पहले एक मिनट के लिए ए खुलेगा, एक मिनट के लिए ए खुलेगा तो छह यूनिट भर देगा, बी खुलेगा एक मिनट के लिए ये पांच यूनिट भर देगा, फिर सी खुलेगा एक मिनट के लिए ये चार यूनिट खाली कर देगा। तो साइकिल तो तीन मिनट की बनी, साइकिल तो तीन मिनट की बनी, और छह और पांच ग्यारह, ग्यारह में से चार गए सात, छह और पांच ग्यारह, और ग्यारह में से चार गए, सात यूनिट भरा जाएगा तीन मिनट में। मैंने कहा जब भी सवाल में खाली करने वाले पाइप का कॉन्सेप्ट जुड़ जाए ना, तो इस सात को साठ के पास मत ले जाना, गुणा करके गलत कर जाओगे, गलत कर जाओगे अगर इसे आप ले गए तो। आप करेंगे क्या सर, फिर जो भरने वाले पाइप है ना, जैसे छह और पांच ग्यारह, ये तो खाली करने वाला छोड़ो, छह और पांच ग्यारह बच्चे साठ में से घटा दो इसे, साठ में से घटा दो, कितना आएगा फोर्टी नाइन। इस सात को गुणा करके इसके पास ले जाओ, भरने वाले पाइप की क्षमता घटा दिया करो, सात को गुणा करके ले जाओ इस उनचास के पास, तो भाई सात से गुणा करेंगे और सात से इधर भी गुणा करना है, तो इक्कीस मिनट में कितना, फोर्टी नाइन यूनिट। अब एक एक करके भरवा दो, गलती कभी लाइफ में करोगे ही नहीं इस तरह के सवालों में, एक एक करके इनसे भरवा दो। पाइप ए आएगा छह यूनिट भर देगा एक मिनट में, तो कितना हो गया उनचास और छह चौवन, कितना होगा, सॉरी उनचास और छह पचपन, उनचास और छह पचपन यूनिट हो गया। पाइप बी आएगा, वो पांच यूनिट भरवाना है मुझे, पचपन और पांच साठ, और वो पांच ही भर सकता है अगली एक मिनट में, तो भाई तेईस मिनट में कितना काम हो गया, पूरा साठ यूनिट। कितना हो गया, पूरा साठ यूनिट। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो क्लास होती है यहीं पर खत्म। बच्चे पाइप और टंकी के जितने बेहतरीन क्वेश्चन थे मैंने सारे आपको कराए हैं। कल हमारी पूरे वीक की रिवीजन क्लास होगी, उस क्लास में टाइम एंड वर्क और पाइप सिस्टम से जो भी सवाल अच्छे अच्छे और भी बन सकते हैं रिवीजन के तौर पर मैं लेकर आऊंगा। और संडे में आपकी पूरे सिलेबस का रिवीजन क्लास है और मंडे से परसेंटेज शुरू है, जरूर जुड़ना। परसेंटेज में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बैकबोन है चार चैप्टर्स की, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, एसआई और सीआई, परसेंटेज, लाभ हानि, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, चार चैप्टर्स की वो बैकबोन रीढ़ की हड्डी है जो मैं मंडे को आपको पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो क्लास को खत्म करते हैं। एक बार क्लास को लाइक जरूर करना और कैसी रही क्लास मुझे बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, bye bye, जय हिंद।